यदि आपके बेबी को गैस की प्रॉब्लम होती है, यानी कि उसे गैस्ट्रिक इशू है, तो ऐसा क्या करें कि उसे उस समस्या से निजात मिल जाए, छुटकारा मिल जाए। तो इस वीडियो में मैंने ऐसे दो अचूक उपाय बताए हैं जिसके करने से आपके बेबी को गैस की प्रॉब्लम से छुटकारा मिल जाएगा। एंड उससे पहले हम ऐसे छोटी मोटी बातें करते हैं कि जिसके थ्रू आपके बेबी को गैस्ट्रिक इशू ही ना हो, कि ऐसा आप क्या करो कि जिसके थ्रू आपके बेबी को इस प्रॉब्लम को फेस ही नहीं करना पड़े। सबसे पहले फीडिंग से स्टार्ट करते हैं। जब आप अपने बेबी को फीड करवा रहे हो उस टाइम पे आपको अपने बेबी का जो हेड है वो 30 से 60 डिग्री की इंक्लिनेशन यानी कि अप साइड में ऊपर की तरफ रखना है। एंड फीडिंग के बाद में सबसे ज़रूरी चीज़ क्या होती है कि आपको अपने बेबी को बर्प करवानी है, यानी कि उसे डकार दिलाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब तक बेबी को डकार नहीं आती आपको उसको कंटिन्यूशन में दिलाते रहना है। सेकेंड चीज़ जिसका आपको ध्यान में रखना है वो ये है कि आपको अपने बेबी को tummy time at least day में तीन से चार बार ज़रूर देना है। टमी टाइम देने से पहले आपको कुछ बातों का ध्यान में रखना है, वो ये है कि आपका बेबी वन मंथ का हो चुका हो। सेकंड चीज़, आपके बेबी ने उससे पहले फीड नहीं किया हो, मतलब फीडिंग के बाद में आपको बेबी को टमी टाइम नहीं देना है। थर्ड चीज़, आपका बेबी जितनी देर टमी टाइम खुद से रख सकता है ना उतनी देर रखिए, ज़्यादा उससे फोर्स नहीं करना। फोर्थ चीज़ जिसका आपको ध्यान में रखना है कि आपके बेबी की नोज या मुंह उसके नीचे नहीं आ रही हो, क्योंकि छोटे बच्चों का नोज या दब जाती है ना तो उनकी सांस की प्रॉब्लम हो सकती है और उससे उनको कोई भी मिसहैपनिंग हो सकती है, तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान में रखना है। एंड नेक्स्ट पॉइंट ये है कि आप अपने बेबी के स्टमक की मसाज ज़रूर कीजिए। जब भी आपको लगता है आपके बेबी को गैस्ट्रिक इशू हो रहा है तो आप उसकी स्टमक मसाज कीजिए। मसाज के ऊपर मैं एक वीडियो बनाने वाली हूँ, जल्दी आप लोगों को मिल जाएगा, तो आप मेरे वीडियो से जुड़े रहिए मेरे चैनल के साथ, क्योंकि आपको बहुत सारे ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो मिलने वाले हैं। मैंने आप लोगों को बोला था लास्ट में कुछ उपाय बताऊंगी, वो ये है कि आपको आपके बेबी को आठ से दस टाइम साइकिलिंग करवानी है। साइकिलिंग के बाद में आपको उसके पैर अप करने हैं, डाउन करना है, बैंड करना है, हाथों की मसाज करनी है, इस तरीके से जैसे कि इस वीडियो में मैंने दिखाया है। और आप देखोगे कि आपका बेबी जब आप साइकिलिंग करवा रहे हो और एक्सरसाइज करवा रहे हो ना, उस टाइम पे गैस पास करता है, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। जिस तरीके से इस वीडियो में मैंने दिखाया ना, आपको अपने बेबी को सेम ऐसे कि ऐसे आपको एक्सरसाइज करवानी है। इसके थ्रू बेबी की गैस ज़रूर पास होती है, बेबी को बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। आपके आपके बेबी को पैर को अप एंड डाउन करना है एंड उसके फुट को उसके हैंड तक टच करने की कोशिश कीजिए। बहुत सॉफ्टली आपको करना है ये सारी एक्सरसाइज बच्चे के साथ। एंड फिर भी आपका बेबी ट्रबल में है, उसकी गैस पास नहीं हुई है, तो आपको क्या करना है कि आपको आपके बेबी की नाभि के ऊपर हींग का पेस्ट लगाना है। इस पेस्ट को आप बेबी की एक से डेढ़ इंच की दूरी पर नाभि पर आपको लगाना है, वो भी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। अब हम बात करते हैं कि आपको हींग का पेस्ट किस तरीके से बनाना है। तो आपको क्या करना है, आप एक स्पून ले सकते हो या फिर बाउल ले सकते हो, उसमें दो से तीन चुटकी आपको हींग लेना है एंड उसमें पानी ऐड करना है। उसे गैस पे रख दीजिए, उसे बॉइल्ड होने दीजिए। आप देखोगे हींग डिजोल्व होने लग गया, आप चम्मच से मिला के देख सकते हो। जब तक हींग अच्छे से मिल जाता है उसको लेना है, उसे बेबी की जो नाभि होती है ना उससे एक से डेढ़ इंच की दूरी पे क्लॉकवाइज डायरेक्शन में उससे मसाज कीजिए। आपको सर्कुलर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मसाज करनी है। आप देखोगे कि आपकी बेबी की है ना forty to forty five minutes में गैस पास हो जाएगी एंड पोटी के थ्रू भी बच्चा कई बार है ना, अगर पोटी से रिलेटेड कोई इशू हो रहा होगा तो वो भी सॉर्ट आउट हो जाएगा और आपके बेबी को बहुत जल्दी आराम मिल जाएगा।